हेलो दोस्तों मैं सुजाता स्टाडी विस सुजाता उपायदया चैनल से दोस्तों मैं अब मद्यकालिंग भारत का इतियास बढ़ाने वाली हूँ इसके पहले मैंने प्राचीन भारत के इतियास से कई सारे वीडियो बना हैं अगर आपको देखना है ताप मेरे चैनल के प्ले माकरवन यहां से मैं सुरुआत करूंगी तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिएगा सेर करिएगा और सब्सक्राइब करें बिल्कुल भी मत चाहिएगा तो चलिए सुरुआत करते हूं पहला कुश्चन है कि सिं सिंद विजय के बाद जो सरप्रत्म जजिया कर लगाने वाला शाशक जो था यह आपका मुहम्मद बिन काशीन था इसके बाद हम लोग का दूसरा कुश्चन है कि मुहम्मद गजिनवी के काल में शाही राज्जी की धानी इस्थित थी तो यह आपका उद्भांडपूर मे इस्थित था मुहम्मद गजिनवी जो था यह प्रत्म आकरमर जो है एक हजार एकिस्वी में हिंदू साही राज्वन्स पर हुआ था यहां की राजदानी जो थी उद्भांडपूर थी इसको वेहंद भी कहते हैं हिंदू साही वन्स का सासव जैपाल था यह इसका हिंदू राजा कौन था तो यह अपका जैपाल था जैपाल था यह राजा मुहम्मद गजिनवी के साथ युद्ध में निरंतर पर आ जय के बाद इतना मानित मासूस किया किया क्या किया आत्मात्या कर लिए उसके बाद वाला कुस्षण फोर्थ नंबर पर है कि चाच नाम किस प्रदेज के तिहस का वरणव करने वाला ग्रंथ है तो चाच नमा जो है ये आपका सिंद अर्बों के सिंद विजाय का बिष्तितल्थ ऑफ्राइब नामक ग्रंथ में मिलता है मुहम्मद बिन कासीम के अवियान तता उसके सासंप्रमन आदी के संबन्द में यह एक प्रमाड़ी क्या है सुरोत है यह इसमें यह वरना मिलता है कि सिंद्ध के सफल अवियान के ततकाल बाद खलीपा वाहिद ने मुहम्मद बिन कासीम को मुर्ति किया था तो सत्रे बार किया था उसके बाद वाला कुछT थाने कि लंड़न विस्विद्धरा कांस्ट कि क्योंकि राजाइं नहीं दिया गया तो लंड़न दावी सुध्धरा जो है प्राचिन भारत के सिछा केंड़ों में सर wichtig कोल लेख निये सर पतम यह बिहार के स्थापना गुप्त काल में ही करवाई गई थी जो चीनी आत्री में शांग है उनके अनुशार इनके संस्थापक जो थे सक्क्राधित यानि कुमार गुप्त थे हर से काल में नालंदा को पूर राज की सनच्छा मिला था जिसके प्रणाफ सरूब यह जगत प्रशि संबान करता था अपने समय के महान विद्वानों को घजनी में कत्रित किया था उसके जो उनके दरवारी थे इतियासकार वो उत्वी थे उत्वी थे ठीक है इसके बाद हम लोग आ जाते हैं आठवे नंबर पर कुस्च्चन पर फार्सी का हुमर किसे कहा जाता है तो अकरमण किया था तो मुल्तान थनेश्वर, कश्मीर, मत्थूरा, फिर कन्नौ्ज तो बता देता है कपकप क्या था है तो मुहमाद गजनावी ने जो मुल्तान के सासक अबधुल्फत्त दाउद के बियोद में अपना चौथा अकरमण एक हजार छे में किया था और था-छा कन्नौज उसमें 10-18 इस्वी में आक्रमन किया था ठीक है तो इसी प्रकार इंका कर्म हो गया मुल्तान ठानेश्वर कस्मीर मत्वुरा फिर कन्नौज उसके बाद दस्वा कोशन है कि 1194 इस्वी के चंदावर के युद में मुहम्मद गोरी ने किस भारती सास्व को पराजित किया था तो यह जैचंद को पराजित किया था 1194 में चंदावर की विद में जो मुहम्मद गोरी ने ये कन्योज के गहडवाल राजा जय चंद को प्राजित किया था और चंदावर वर्तमान फिरुजावादी लोग में यमुना तट पे स्थित है उसके आदा आ गया पर 11 नंबर का कुस्चन तारी के हिंद पुस्तक किस न मुष्छिंद के ले का कौन थे तो यह आपके अलू बहरनी थे तेहरा नमबर पर मुहमद गोरी के द्वारा परास्ट किया गई प्रत्थम भारती सासा कौन था तो यह मुझी रात चोहां थे उसके आकार्थम पराद मुछ्छों का कुस्चन है। मुषते हैं किस मुस्निम साख सके सिक्कों पर देवी लचमी अंकित की गई है तो ये मुहम्मद गोरी शासल उनके समय में सिक्कों पर देवी लचमी का अंकित मिला हुआ है ठीक है दोस्तों अबर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करिए गाशेर करिए और सबस्क्राइब किये वे लगद करुगे करिए Tá